क्या आपको लेना है एक Electric Scooter, परंतु इनकी बढ़ी हुई कीमतों से आप है परेशान? तो अब हो जाइए निष्फिक्र। हम यहाँ आपको भारत की टॉप पाँच ऐसी सस्ती, बेस्ट और आकर्षक Electric Scooter के बारे में बता रहे हैं जिनकी कीमत बेहद कम है, इसलिए ये आपके बजट में होने वाली है। हम यहाँ जो सस्ते और बेहतरीन इलेक्ट्रिक स्कूटरों को बता रहे हैं, वे अपनी श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ और उचित कीमत वाले हैं। इनमें से आप कोई भी ले सकते हैं। ये स्कूटर विश्वसनीय ब्रांड के होने के साथ आधुनिक सुविधाओं से युक्त हैं, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए ताकि आप भारत की top five cheapest electric scooters के बारे में सभी ज़रूरी जानकारी जान पाए। यहाँ हमने इनकी कीमत, features, review, range, mode, top speed, motor, battery, charging, colour आदि सहित सारी जानकारी दी है। आगे जानने से पहले हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और Bell Icon भी ऑन करें। आइए शुरू करते हैं। नंबर पाँच पर है ओकिनावा लाइट। ओकिनावा लाइट ये शानदार लुक और ट्रेंडी डिज़ाइन वाला होने के साथ न केवल यूज़र फ्रेंडली है, बल्कि पॉकेट पर ज़्यादा बोझ भी नहीं डालता। इसे स्टाइल और सुविधाओं को ध्यान में रखकर निर्मित किया गया है। Push start on off button, colour digital meter, detachable battery, USB port, battery lock, auto handle lock, remote on, hazard function, remote boot opener, storage, scooter power off, hooter जैसे बेहतरीन फीचर्स मिल जाते हैं। छह आकर्षक कलर ऑप्शन में आने वाली लाइट में 250 वॉट की BLDC मोटर और 1.25 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी मिलती है। इसकी रेंज 60 किलोमीटर, चार्ज और टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसकी लोडिंग क्षमता 150 किलोग्राम, सीट की ऊंचाई 740 मिलीमीटर, ग्राउंड क्लियरेंस 160 मिलीमीटर। इसमें बैटरी पैक पर तीन साल की वारंटी और मोटर पर 36 महीने 30,000 किलोमीटर तक की वारंटी मिल जाती है, दोनों में से जो भी पहले हो। लाइट की कीमत लगभग छियासठ हज़ार नौ सौ तिरानवे है। ओकिनावा लाइट के बारे में अधिक जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाए। नंबर चार पर है हीरो इलेक्ट्रिक फ्लैश LX। ये भारत का सबसे कम कीमत वाला Electric Scooter है। इसमें कोई लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें मिलने वाले प्रमुख features: digital instrument cluster, telescopic suspension, alloy wheel, portable battery, LED headlamp, USB charger, 12 inch के पहिए इसमें आते हैं। फ्लैश LX में 250 वॉट की BLDC मोटर मिलती है। इक्यावन दशमलव दो वी और 30 AH की बैटरी है। बैटरी लगभग चार से पाँच घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। 25 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड है और 50 किलोमीटर प्रति चार्ज की रेंज है। वजन लगभग सतासी किलोग्राम है, जिससे स्कूटर को चलाना बेहद आसान हो जाता है।
ये तीन रंग विकल्पों में आता है। अंडरसीट स्टोरेज और एक सामान बॉक्स इसे अधिक उपयोगी बना देते हैं। इसका एक्स शोरूम प्राइस लगभग उनसठ हज़ार छः सौ चालीस है। इस पर तीन साल की वारंटी और बैटरी पर एक साल की वारंटी मिलती है। तीसरे नंबर पर है युलू व्यान। यह मॉडर्न अर्बन शहरी डिज़ाइन वाली, आधुनिक होने के साथ उतनी ही कठोरता का मिश्रण है। एक वेरिएंट और दो रंगों में उपलब्ध है। इसका साफ सुथरा रूप और कम वजन है। सभी ऊंचाई के लोग इसे आसानी से चला सकते हैं। इसमें कोई लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती है। इसकी बैटरी को युमा एनर्जी स्टेशन पर बदलवा सकते हैं। इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें की शेयरिंग, बिना चाबी ignition, digital speedometer, digital trip meter, mobile application, starting push button start, digital instrument console, OTA, automatic transmission, digital ownership vehicle access, ride status, लेन देन विवरण, location tracking, access sharing, LED light, drum brake मिल जाते हैं। ये लाल रंग और चांदनी सफ़ेद रंग में उपलब्ध हैं। 740 मिलीमीटर सीट की ऊंचाई, 1200 मिलीमीटर व्हील बेस, 100 किलो अधिकतम पेलोड, 1.76 मीटर टर्निंग रेडियस है। व्यान में 250 वॉट की BLDC हब मोटर है। इक्यावन वोल्ट 19.3 एम्पियर आवर की बैटरी क्षमता है। चार्जिंग टाइम चार से पाँच घंटे हैं। इसकी रेंज 60 से 70 किलोमीटर चार्ज की है और टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा की है। ये पचपन हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये की शुरुआती कीमत पर उपलब्ध है। आप इसे नौ सौ निन्यानवे रुपये में ऐप के जरिए बुक कर सकते हैं। नंबर दो पर है टेको इलेक्ट्रा नियो। ये सबसे किफ़ायती Electric Scooter है। एआरएआई द्वारा प्रमाणित नियो स्कूटर के चारों ओर एलईडी लाइटिंग के साथ एक आकर्षक डिज़ाइन है। इसे इसके उपयोगकर्ताओं द्वारा उच्च रेटिंग दी गई है। ये केवल एक वेरिएंट में उपलब्ध है। इसे एक कठोर ट्यूबलर चेसिस के आसपास बनाया गया है। आगे की तरफ टेलीस्कोपिक फोक्स और पीछे की तरफ डुअल शॉक एब्जॉर्बर है। फ्रंट और रियर दोनों सिरों पर ड्रम ब्रेक दिए गए हैं। कंबाइंड ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आता है। 10 इंच के ट्यूबलेस टायर है। Centre locking system, digital speedometer, mobile charging USB port और बड़े बूट स्पेस जैसी कई सुविधाओं के साथ आने वाला ये स्कूटर लाल, काले, सफ़ेद और फ्लोरोसेंट हरे इन चार रंग विकल्प में आता है। इसकी टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा की है और राइडिंग रेंज 55 किलोमीटर की है। चार्जिंग टाइम चार से पाँच घंटे हैं। कर्ब वजन इक्यावन किलो, ग्राउंड क्लियरेंस 150 मिलीमीटर है। इसमें 250 वॉट की BLDC मोटर दी गई है।
ट्वेल्व वी बीस ए एच की बैटरी पैक है। बैटरी पैक को फुल चार्ज होने में लगभग पाँच से सात घंटे लगते हैं। नियो की कीमत इकतालीस हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये से शुरू होती है। और नंबर वन पर है Pony electric scooter. Pony electric scooter stylish, compact और एर्गोनॉमिकल डिज़ाइन के साथ आने वाली भारत की सबसे सस्ती और बेस्ट Electric Scooter में से एक होने के साथ यह वर्तमान में भारत में सबसे किफ़ायती Electric Scooter में से एक है। यह एक कम स्पीड वाला होने के कारण इसे चलाने के लिए लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता नहीं होती है। ये स्कूटर उन लोगों के लिए सही है जो फैशनेबल तथा आसान Electric Scooter चाहते हैं। इसमें 250 वॉट की BLDC वाटरप्रूफ मोटर है, जो आपको 350 वॉट की अधिकतम पावर देती है और इसका पीक पावर 1020 अश्वशक्ति है। 1.8 किलोवाट की स्मार्ट बैटरी इसमें आती है। फीचर्स की बात करें तो इसमें फास्ट चार्जिंग, स्टाइलिश रंगीन TFT digital speedometer, EABS, LED light, stylish tail lamp, multi device Bluetooth, wireless और USB-C charging, ergonomical सीटें, dual disc braking system, controller, EABS electronic assisted braking system, parking lock alarm, स्वचालित motor cut off, auto cut के साथ चार्जर, माइक्रो चार्जर, बिना चाबी के प्रवेश, तीन स्पीड मोड जैसे कई फीचर्स से यह भरपूर है। आगे और पीछे स्टाइलिश एल्यूमिनियम अलॉय व्हील है, जिसमें ट्यूबलेस टायर लगे हैं। फ्रंट सस्पेंशन हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक और रियर में डुअल ट्यूब टेक्नोलॉजी सस्पेंशन के साथ डबल शॉकर है, जो आपको सवारी करते समय अतिरिक्त आराम देते हैं। ब्रेकिंग की बात करें तो आगे तथा पीछे दोनों छोर पर डिस्क ब्रेक हैं। ये कम स्पीड वाला Electric Scooter है। इसकी स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटा की है और रेंज 80 से 90 किलोमीटर प्रति चार्ज की है। पोनी को दो वेरिएंट में पेश किया गया है, एक लेड एसिड बैटरी के साथ जिसे चार्ज होने में 8 से 9 घंटे लगते हैं और दूसरे वेरिएंट में लिथियम आयन बैटरी है जिसे चार्ज होने में 3 से 4 घंटे लगते हैं। ग्रेडियंट 9 डिग्री, सीट की ऊंचाई 800 मिलीमीटर, ग्राउंड क्लियरेंस 200 मिलीमीटर, लोडिंग क्षमता 150 किग्रा, वजन 86 किलोग्राम, फ्लो मैट काले रंग का है। इसकी बैटरी पर तीन वर्ष की वारंटी और मोटर पर 18 महीने की वारंटी मिल जाती है। इवोलेट पोनी की कीमत उनतालीस हज़ार चार सौ निन्यानवे से शुरू होती है और रुपये उनसठ हज़ार पाँच सौ एक्स शोरूम तक जाती है। निष्कर्ष, ये भारत के कुछ सबसे सस्ते Electric Scooter हैं जिन्हें आप खरीदने पर विचार कर सकते हैं। विभिन्न शहरों और सब्सिडी के आधार पर इनकी कीमतों में परिवर्तन होते हैं। आप अन्य कोई Electric Scooter को जानते हैं जिनकी कीमत कम हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं। ऐसी ही खास जानकारी के लिए SUBSCRIBE करें हमारे चैनल को एवं वीडियो को लाइक व शेयर करें।